साथियों, सेंक्डों साल पहले आदी संक्राचारिय हो या आधुनिक कान में स्वामी विवेकानन हैं, हमारी संत परंपरा हमेशा एक भारत, स्वेष्ट भारत का उद्गोश करती रही हैं। रामकर्ष्ण मिशन की तो स्थापना एक भारत, स्वेष्ट भारत के विचार से जुड़ी हुई हैं। स्वामी विवेकानन ने इसी संकल्प को मिशन के रुप में जिया था। उनका जन्म बंगाल में हुआ था। लेकिन आप देश के किसी भी हिस्से में जाईए। आपको ऐसास सायद ही कोई शेत्र मिला जहां विवेकानन जी गए न हो या उनका प्रभाव न हो। उनकी यात्राओं ने गुलामी के उस दौर में देश को उसकी पुरातन राष्ट्रिय चेत्रा का एसास करवाया। उसमें नया आत्मविश्वात्म का रामकृष्ण मीशन की इसी परंपरा को स्वामी आत्मस्थान जी ने अपने पूरे जीवन आगे बढाया। उन्होंने देश के अलग-अलग हिस्सों में अपना जीवन खपाया, अनेक काम किये और जहां भी वो रहे वहाँ पूरे तरह रचबस गए। गुजरात में रहकर वो इतनी अच्छी गुजराती बोलते थे। और मेरा तो सहुभाग रहा कि जीवन के अंतकाल में भी जब उनसे बात होती थी तो गुजराती में होती थी। मुझे भी उनकी गुजराती सुनना भावत अच्छा लगता था। और मैं आज याद करना चाहता हूँ कि जब कच्छ में भूकम पाया था, तो एक पल भी उन्होंने नहीं लगाया और उसी समय तब तो मैं राजनिती में कुछ भी नहीं था, मैं किसी पतपर भी नहीं था एक कारकरता गिरुप में काम करता था। उस समय भी उन्होंने मेरे साथ सारी परिस्तिती की चिंता की बातिती और रामकेशन मिशन कच्छ में क्या काम कर सकता है। और देखते ही देखते हैं पूरे विस्तार से और पूरे समय उनके मारदर्सन में उस समय कच्छ में भुकम पिरितों को राहत देने के लिए बहुत सारे काम चालू हो गए। इसलिए रामकेशन मिशन के संतों को देश में राष्ट्रिय एकता के समवाहक इस रूप में हर कोई जानता है। और जब वो विदेश जाते हैं तो वो वहाँ भारतियता का प्रतिनिदित्व करते हैं।